Hello Friends, आज़ के इस वीडियो में आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने Vivo Y 72 Android वाइलज फोन में आप जो हाइज कन्त्रास्ट एक सेटिंग को आपने यूज कैसे कर सकते हैं और यह high contrast text setting जो है काम कैसे करती है आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए आप यह वीडियो को हमें स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में Setting page को open करना तीक है Setting page को open कर लीजा अपने mobile phone में सबसे पाइज में आपको नीचे आन है यहापको यह option मिल जाइगा shortly and accessibility इसे आपको select करना है इसके अगले page मा आपको नीचे इयह option मिलेगा font and display size phone 10 display size पे select करना है तो आपका ये page open होगा इसमें आपको नीचे ये option मिल जाएगा high contrast text का high contrast text इस option के ठीक सामने आपको ये button दे रखा है इस button को tap करके से button को on करना है ठीक है तो यहाँ पर इस button को on करने से पहले हम आपको कुछ बाते यहां पर बता देता हूं देखिए दोस्तों हमारे mobile phone में काफी सारे ऐसे text होते हैं जिनका color जो आपको दिखाता हूं ये देखिए सामने हमारे जिनका color फेड होता है ठीक है तो यहाँ पर आपको करना है क्या है इस high contrast setting को on करना है तो जिससे इतनका color जो है उपर वाले के option की जैसे बराबर black हो जाएगा डार को जाएगा देखिए ध्यान से देखिए मैंने setting को on कर दिया उनका color भी जो है उपर वाले के color की तरह ब्लैक हो चुका है ठीक है तो अगर आप इस setting को एक बार enable करेंगे तो आपके पूरे mobile system पे setting apply हो जाएगी ठीक है अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है setting page में आपको सबसे ओपर यह search icon select करना है और यहाँ पर आपको search bar में font and display size type करना है ठीक है तो आपको नीचे phone and display size का option शो हो जाएगा इससे select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको directly setting में आपको ले